जिसका नतीजा ये निकलता है कि करीब करीब पिछहत्तर हज़ार से ज़्यादा जो क्रिश्चियंस होते हैं, ये मैं 2008 कंधमाल अटैक्स की बात कर रहा हूँ जो क्रिश्चियंस पे हुए हैं, बाकायदा जो दंगे हुए हैं ऑर्गेनाइज तरीके से, ऑर्गेनाइज करके, बाकायदा प्लान करके, वेल प्लान करके। क्या जो उस मिशनरी के साथ हुआ, क्या वो क्राइम नहीं था, वो ज़्यादती नहीं थी? जब हम उसके मैटर में इतने ज़्यादा सेलेक्टिव हो गए, इतने ज़्यादा हम लोग पार्शल हो गए और वन साइडेड हो गए, वहीं कश्मीर पंडित के साथ कुछ ऐसा हुआ तो आप उसको फुल फ्लैश होकर प्रमोट कर रहे हैं, बिल्कुल करना चाहिए। और बहुत जिसका नतीजा क्या निकलता है, ये निकलता है, ये ये मतलब ऐसी नहीं थी कि दो पक्षों में कोई टेंशन हुई है, बल्कि एक ऑर्गेनाइज्ड हमला था क्रिश्चियंस के ऊपर, जिसका जो आफ्टरमैथ सामने आया वो यह आया कि क्रिश्चियंस को करीब बीस हज़ार क्रिश्चियंस को सरकार की तरफ से जो दंगा पीड़ित पीड़ितों के लिए रिलीफ कैंप्स थे उनमें जाकर। Praise the Lord, this is Angel. बेहद ख़ास इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। आ, मेरे पास इनबॉक्स में पर्सनली लोगों ने मैसेज करे कि आप इस सब्जेक्ट पे ज़रूर वीडियो बनाइए। कमेंट सेक्शन में लोगों ने मुझे इस चीज़ के लिए बोला कि एक बार आप आ, इस मुद्दे पे वीडियो बनाइए। और जैसे कि आप टाइटल से समझ ही गए होंगे मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ मूवी the Kashmir files के ऊपर, जो कि इस वक्त काफ़ी वाहवाही बटोर रही है। सोशल नेटवर्किंग पे लोग दो भागों में बढ़ गए इसको लेकर, काफ़ी एक कॉन्ट्रोवर्शियल मुद्दा बन चुका है ये मूवी। और इस पर मैं अपनी राय रखूँगा। इस पर मैं ये भी बताना चाहूँगा कि लोग कितने पार्शल वन साइडेड हो चुके हैं, और साथ ही साथ मैं एक कंपैरिजन भी रखना चाहता हूँ। कहने का मतलब सबसे पहली बात कि ये मूवी हम जैसे सब जानते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है, नाइनटीन नाइन्टी में जो कि कश्मीरी हिंदुओं का कत्लेआम करा, जो कि टेररिस्ट थे उन लोगों ने कश्मीर में, उनको वहाँ से उनको उनका एक्सोडस हुआ, वो लोग दूसरी दूसरी जगहों पर रिफ्यूजी बनकर रहे, रिफ्यूजी कैंप्स में रहे, ज़्यादती हुई। और किसी भी तरीके की कोई ज़्यादती हो उसे दिखाने में कोई भी गलत नहीं है और उसे कंडेम भी करना चाहिए। पर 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 प्रॉब्लम बस ये है, क्योंकि मूवीज़ में आपको बताऊँ कि इतना पावरफुल वेपन है, मैं आपको सच बताऊँ, मूवी चाहें अगर अच्छा कंटेंट है और कुछ पावरफुल कंटेंट है, आप चाहें तो इससे एक बड़ी क्रांति ला सकते हैं, और आप चाहें तो इससे सब कुछ बर्बाद भी कर सकते हैं, लोगों को प्रोग्राम कर सकते हैं। तो बस मेरा कहने का मतलब यही है कि किसी भी मूवी, किसी भी तरीके के इस तरह के कंटेंट को इस तरीके से नहीं बनाना चाहिए कि वो किसी भी तरीके के किसी दूसरी कम्युनिटी के लिए आपके अंदर नफरत ले आए। तो मतलब सच भी दिखाइए, ज़रूरी है लोगों को पता चलना, बात दिखाइए अगर आपको लगता है तो, पर साथ ही साथ ऐसा ना हो कि लोगों के अंदर उस मूवी को देखकर दूसरी कम्युनिटी को लेकर, मुस्लिम्स को लेकर या किसी को लेकर नफरत आ जाए। तो मैं दोनों पक्षों के लिए ये बात बोलूँगा कि जिनके साथ अगर ऐसी कोई ज़्यादती हो रही है, कत्लेआम हो रहा है, उनके लिए मैं यही बोलूँगा कि वो भी एक पॉजिटिव मैसेज दें इस चीज़ को लेकर, और ये बात श्योर करनी चाहिए गवर्नमेंट को, दूसरे लोगों को कि उनके साथ ऐसा कुछ दोबारा भविष्य में, फ्यूचर में ऐसा नहीं होगा। दूसरी बात, जो ख़ास अगर किसी कम्युनिटी के लोग ऐसा कोई कर रहे हैं तो उसी कम्युनिटी के दूसरे लोगों की ये जिम्मेदारी है, जो मॉडरेट हैं, जो पढ़े लिखे हैं, वो ओपनली ऐसे आतंकवाद को, टेररिज्म को पूरी तरह कंडेम करें। ये बहुत ज़रूरी है। अगर ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी तो मैं समझता हूँ बहुत सारे मुद्दे वैसे ही हल हो जाएंगे और एक अच्छी पीसफुल हारमोनी के साथ लोग आपस में रह सकेंगे, बजाय इसके कि, कि वो मूवी एक ऐसा कोई बेस तैयार करे भविष्य के लिए, फ्यूचर के लिए, जिससे एक बड़ा कत्लेआम हो, एक बड़े राइट्स हों, एक बड़ा वायलेंस पैदा हो। तो उन चीज़ों को अवॉइड करना है, क्योंकि उधर ही की तरफ इस वक्त हमारे देश, हमारे इसकी देश की जनता, लोग, फीलिंग्स और इमोशंस उनके जा रहे हैं, तो ये एक चिंता का विषय है। तो ये मेरी एक पर्सनल राय है कि आप अगर किसी चीज़ को दिखा रहे हैं उसे दिखाइए, प्रदर्शित कीजिए, बट एक अच्छा मैसेज भी दीजिए साथ में। कश्मीर फाइल्स को कई जगह टैक्स फ्री कर दिया गया है, ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आ रहा है, अच्छा बिजनेस कर रही है, फुल फ्लैश लोगों के देख रहे हैं इसे, ऐसी वीडियोज़ आ रही हैं जिसमें लोगों को बड़ा प्रेरित किया जा रहा है, मोटिवेट किया जा रहा है इस मूवी को देखने के लिए। बहुत अच्छी बात है, आप प्रमोट कीजिए, दिखाइए। लेकिन वहीं हम देख सकते हैं कि वहीं हमारे देश की यही जनता कितनी ज़्यादा पार्शल और वन साइडेड हो जाती है जब लीस्ट ऑफ these यहाँ पर इंडिया में रिलीज़ होती है। लीस्ट ऑफ these जो कि Graham Staines Christian missionary Australia से आए हुए उड़ीसा के अंदर, जो कि कोड़ी समाज था, जो बिल्कुल ठुकराया हुआ समाज था, उसकी सेवा करते थे, उनकी मलहम पट्टी करते थे और उन्हीं के लिए उन्होंने अपने जीवन को समर्पित कर दिया था। उनको जब उनके दो छोटे बेटों के साथ, फिलिप और तिमोथी के साथ जिंदा जला दिया था बजरंग दल के एक्टिविस्ट धारा सिंह के जरिए या उसके साथ और जो लोग थे उनके साथ, तो उसके ऊपर एक 20 साल बाद मूवी बनती है 2019 में, the least of these. इस मूवी को पहली बात तो इंडिया में हर जगह नहीं, बहुत सेलेक्टिव जगहों पर रिलीज़ करते हैं। मैं खुद हरियाणा पंजाब से कहाँ गया, आ, दिल्ली में इस मूवी को देखने के लिए गया। दूसरी बात इस मूवी का यह है कि इस मूवी को नेटिव लैंग्वेजेस में रिलीज़ नहीं किया, सिर्फ हिंदी में, इंग्लिश में रिलीज़ करा, क्योंकि नेटिव लैंग्वेज हिंदी या जो भी हमारी बॉलीवुड की भाषा में अगर रिलीज़ करते इसे तो क्या होता, इसका इम्पैक्ट ज़्यादा होता, लोग सच जान पाते, ज़्यादती को समझ पाते, हुआ क्या वो समझ पाते, जो कि लोगों को समझने नहीं दिया। एक खास ही हिस्से की ऑडियंस इस मूवी को देख पाएगी, तो इसलिए इसे सिर्फ इंग्लिश में रिलीज़ करा। क्यों? क्या जो उस मिशनरी के साथ हुआ, क्या वो क्राइम नहीं था, वो ज़्यादती नहीं थी? जब हम उसके मैटर में इतने ज़्यादा सेलेक्टिव हो गए, इतने ज़्यादा हम लोग पार्शल हो गए और वन साइडेड हो गए, वहीं कश्मीर पंडित के साथ कुछ ऐसा हुआ तो आप उसको फुल फ्लैश होकर प्रमोट कर रहे हैं, बिल्कुल करना चाहिए और बहुत अच्छी बात है, आप वो ज़्यादती दिखा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन वहीं अगर किसी दूसरे रिलीजन के साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो उससे भी तो दिखाना हमारा फ़र्ज़ है, उसके बारे में भी तो चर्चा करना हमारा फ़र्ज़ है। फिर उन मूवीज़ को, फिर उन कंटेंट को भी तो आप पूरी तरीके से प्रमोट करो, फिर उन्हें छुपाने और उन्हें दबाने की, की कोशिश की जा रही है।
तो मैं समझता हूं कि ज़्यादती तो हर किसी के साथ हो रही है, तो उससे आपको मैं समझता हूं दिखाना चाहिए। मैं बात करूंगा कंधमाल में हुए हुए क्रिश्चियन कत्लेआम की, जो कि 2008 में वायलेंस हुआ था। एक हिंदू पंडित को मार दिया जाता है, मॉन्क को, और उसका इल्ज़ाम सीधे सीधे क्रिश्चियंस पर लगाया जाता है। और उसके बाद जो होता है वो ये होता है कि करीब करीब पिछहत्तर हज़ार क्रिश्चियंस अपने घरों से बेघर हो जाते हैं और करीब करीब जो अनऑफिशियल रिपोर्ट है उसके हिसाब से कम से कम 500 से ज़्यादा लोगों को, क्रिश्चियंस को मार दिया जाता है, इसके अंदर जिंदा जला दिया जाता है। करीब 40 से ऊपर औरतों को साथ बलात्कार किया जाता है, क्रिश्चियंस औरतों की बातें कर रहा हूं मैं। और हज़ारों क्रिश्चियंस को फोर्सिबली कन्वर्ट किया जाता है। कंधमाल राइट्स की बात कह रहा हूं, क्रिश्चियंस के खिलाफ जो हमले किए गए थे सिर्फ एक इल्ज़ाम लगाकर कि इस मौत के पीछे इसमें क्रिश्चियंस का हाथ है। और ये 2008 में नहीं, 2007 में इसका असल में क्या बनाया गया था, पूरा षड्यंत्र बनाया गया था। इसका पूरी तरीके से जो इसको इसका इसका बेस तैयार किया गया था 2007 में क्रिसमस सेलिब्रेशन को लेकर, क्रिसमस को बना बनाने को लेकर 2007 में ये वहाँ पर इस तरीके से बड़ा ही वायलेंस हुआ था। मैं आपको बता दूँ उड़ीसा में इस जगह पे कंधमाल में, और वहाँ पर ऐसा हुआ था कि क्रिसमस को लेकर वहाँ पर दो पक्षों में लड़ाई हो गई, यानी क्रिश्चियंस और जो दूसरे वहाँ के नेटिव लोग थे, दूसरे हिंदू कट्टरपंथी थे वहाँ के, उनके बीच में, जिसका नतीजा क्या निकलता है, ये निकलता है, ये ये मतलब ऐसी नहीं थी कि दो पक्षों में कोई टेंशन हुई है, बल्कि एक ऑर्गेनाइज्ड हमला था क्रिश्चियंस के ऊपर, जिसका जो आफ्टरमैथ सामने आया वो यह आया कि क्रिश्चियंस को करीब बीस हज़ार क्रिश्चियंस को सरकार की तरफ से जो दंगा पीड़ित पीड़ितों के लिए रिलीफ कैंप्स थे उनमें जाकर शरण लेनी पड़ती है। बाकी पचास हज़ार क्रिश्चियंस इसके अलावा अपने घर, अपने खेती, अपनी बाड़ी, अपना सब कुछ छोड़कर कहाँ चले जाते हैं, आसपास के शहरों, गाँवों में और आसपास के कस्बों में भाग के चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर वो शरण लेते हैं। करीब करीब 100 चर्चेस, क्रिश्चियन इंस्टीट्यूट्स और कॉन्वेंट स्कूल्स को जला दिया जाता है या लूट लिया जाता है, उन्हें तबाह कर दिया जाता है और करीब करीब क्रिश्चियंस के 700 से ज़्यादा घर पूरी तरह तबाह कर दिए जाते हैं, जलाकर भस्म कर दिए जाते हैं। ये 2007 में हुआ उड़ीसा में। उड़ीसा में Graham Staines का 1999 में उनने, और उसके बाद फिर हम मैं आपको बता रहा हूँ ये 2007 में, और उसके बाद इसकी पूरी एक भूमिका बनाई गई क्रिश्चियंस पे अब बड़ा अटैक करने की, जिसका नतीजा ये निकलता है कि करीब करीब पिछहत्तर हज़ार से ज़्यादा जो क्रिश्चियंस होते हैं, ये मैं 2008 कंधमाल अटैक्स की बात कर रहा हूँ जो क्रिश्चियंस पे हुए हैं, बाकायदा जो दंगे हुए हैं ऑर्गेनाइज तरीके से, ऑर्गेनाइज करके, बाकायदा प्लान करके, वेल प्लान करके, पिछहत्तर हज़ार से ज़्यादा क्रिश्चियंस बेघर हो गए, जंगलों में भाग गए, इधर उधर भाग गए, गाँवों में भाग गए अपनी जगहों को छोड़कर। कम से कम 40 से ज़्यादा औरतों का बलात्कार हुआ, क्रिश्चियंस औरतों का ज़बरदस्ती उनके साथ की गई, ज़िंदा जला दिया गया, बलात्कार करके उन्हें मार दिया गया। कम से कम साढ़े छः हज़ार से ज़्यादा क्रिश्चियंस के घरों को पूरी तरीके से खाक कर दिया गया, जला दिया गया या लूट लिया गया। और करीब करीब जो अनऑफिशियल रिपोर्ट्स हैं उसके हिसाब से 500 ज़्यादा क्रिश्चियंस को 500 से ज़्यादा क्रिश्चियंस को ज़िंदा मार दिया, ज़िंदा जला दिया, जलाकर बहुत लोगों को मारा और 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 हज़ारों क्रिश्चियंस को फोर्सेबली उनका धर्मांतरण किया गया, उन्हें हिंदू बनाया गया और उन पर इस चीज़ का प्रेशर डाला गया, उनको फोर्स किया गया और जिन्होंने मना कर दिया उनको मार दिया गया। ये 2008 में हुआ है कंधमाल उड़ीसा में। तो आप देख सकते हैं कि इन दंगों पे कोई फिल्म बनने की बात तो बहुत दूर की है, इन दंगों के बारे में कहीं कोई बात भी नहीं करता है, इस कत्लेआम के बारे में कभी कोई कोई जिक्र भी नहीं करता है। इतनी बड़ी ज़्यादतियाँ हुई हैं, इतना कत्लेआम हुआ है, इतने लोग घर से बेघर हुए हैं जो आज की डेट तक अपने घरों पर वापस नहीं पहुँचे हैं 2008 से। आप समझ सकते हैं अभी तक 12, 13, 14 साल के बाद भी वो लोग अभी तक अपने घरों तक नहीं गए हैं, वाप अभी भी वो कहीं रिफ्यूजी कैंप्स में हैं, कहीं और रह रहे हैं। पर इन दंगों के बारे में कोई कंटेंट नहीं, कोई मूवी नहीं, यहाँ तक कि कोई बात भी नहीं कर रहा। तो क्या ये वन साइडेड बात नहीं है, पार्शल बात नहीं है? क्या हम ऐसा तो नहीं कि इन चीज़ों के बारे में बात ही नहीं कर रहे हैं? हम कई बार आ, सिख दंगों के बारे में बात करते हैं, गुजरात में दंगे उनके बारे में बात करते हैं, पर मैंने कंधमाल अटैक्स के बारे में लोगों को बात करते ही नहीं देखा कभी, इसके ऊपर लोगों को डिबेट करते हुए नहीं देखा, इसके बारे में जिक्र तक करते हुए नहीं देखा। ऐसा क्यों? तो हम पार्शल कब तक रहेंगे और कब तक सिर्फ हमें, जब तक हमारी कम्युनिटी के साथ कुछ गलत हो रहा है हमें सिर्फ वही गलत दिखेगा, पर जहाँ दूसरों के साथ बात हो रही है उसके बारे में हम बात भी करना पसंद नहीं करते, उन टॉपिक्स को हम छेड़ना भी पसंद नहीं करते, उसके बारे में और बात भी नहीं करेंगे। तो मैं कह रहा हूँ किसी के साथ भी हुआ है, चाहे कश्मीरी पंडित हैं या कोई और कम्युनिटी के लोग हैं, जो गलत है वो गलत है और उसको कोई भी सही नहीं कह सकता। अगर कोई उसे सही कह रहा है, जस्टिफाई कर रहा है, डिफेंड कर रहा है, वो सबसे बड़ी मूर्खता कर रहा है। बट साथ ही साथ मैं यही बोलूँगा कि फिर जब दूसरी कम्युनिटी के कम्युनिटीज़ के साथ इस तरीके से हरकतें हो रही हैं तो वहाँ पर हम क्यों इतने पार्शल और इतने वन साइडेड हो जाते हैं और क्यों उस बारे में हम बात भी करना पसंद नहीं करते हैं? क्या अभी जो क्रिश्चियंस के साथ हो रहा है वो कम नहीं है क्या? जैसे मैंने आपको बताया कि 400 से ज़्यादा ऊपर अटैक सिर्फ दो हज़ार इक्कीस इक्कीस में क्रिश्चियंस के ऊपर हुए हैं। कहाँ है न्यूज़ में? गिने चुने न्यूज़ वालों ने कवर करा। अब थोड़ी उसके बारे में बात करने लगे हैं मेन स्ट्रीम मीडिया में भी, एक दो चैनल्स, दो तीन चैनल्स। तो मैं यही बात बोलूँगा कि पहली बात तो कोई भी ऐसी मूवी कंटेंट बनाया जा रहा है तो हम कोशिश करें कि आ, सच्चाई दिखाएं, पर सच्चाई के साथ कुछ हम ऐसा मैसेज भी दें जो प्रमोट ना करे किसी दूसरे कत्लेआम को किसी दूसरी कम्युनिटी के लिए। बस मैं यही बात बोलूँगा। और दूसरी बात, हम क्रिश्चियंस का जो कत्लेआम जिसके बारे में जिसे बिल्कुल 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 हाइड कर दिया गया, जो मैं कंधमाल राइट्स की बात कर रहा हूँ, मैं यही बात बोलूँगा, उसको भी हम भूलें नहीं, पर उसको भी हम याद करें। और हमें किसी से ना कोई गिला है ना शिकवा है, हम सबको माफ़ करते हैं। पर साथ ही साथ मैं आपको दूसरा सिक्के का दूसरा पहलू भी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा था कि हम दूसरे पहलू को भी देखें, और अगर हम अपने लिए इतना दर्द रखते हैं तो थोड़ा सा उसका थोड़ा सा दर्द दूसरों के लिए भी रखें और वैसे भी सोच के देखें। God bless you, Jesus bless you.